हलो गुद मारिंग बच्चों कैसे हो आप लोग तो आप लोग को तो पता है बी सी सी एली का फॉर्म भराना स्टार्ट हो चुका है और हम लोग का एक्जाम भी जल्दी होने वाला है 14 ऑफ जुलाई कोई तो टाइम बहुत कम है तो आज हम लोग बी सी सी एली को लेके इंग् है तो चलिए हम लोग अब थोड़ा कुछ कोश्यन देख लें सबसे पहला कोश्यन हम लोग का अनमबर ओफ पिकॉक जिसको हम लोग क्या बोलते हैं मस्टर ठीक है मस्टर का मतलब ग्रूप या गैदरिंग भी होता है मतलब समूं समूं भी कह सकते हैं या कोई सभा जिसको ह ठीक है अब दूसरा क्या है अनमबर ओफ शिप जिसको हम लोग फ्लॉक बोलते हैं ठीक ना फ्लॉक का मतलब क्या होता है जुन्ड ठीक ना फ्लॉक का मतलब क्या होता है जुन्ड उसके बाद है नमबर ओफ मंकी अनमबर ओफ मंकी जिसको ट्रूप बोलते हैं ठीक ना ट्र जिसको स्वाम बोलते हैं इसका भी मतलब जुन्ड है तो देखिए वर्ड अलग-अलग होंगे तो तो इसको सेम ही रहते हैं तो एकदम अच्छे से तिन-चार बार पढ़िएगा सब हो जाएगा ठीक है फिफ्थ है नंबर ओफ व सॉल्जर्स जिसको आर्मी बटाली है ना रेजिमेंट भी बोलते हैं एक सेन्य अद्दल ठीक है जिसको बोला जाता है उसके बाद हैं अनन आफ नट्स जिसको क्लस्टर बोलते हैं मतलब कोई गुच्छा या जुन्ड ठीक न असके इसके बाद है a number of servants, जो सफाई करमचारी है, जो काम वाम करते हैं, उनको हम लोग staff बोलते हैं, तो नहीं बोलते हैं, रहे काम करने वाली है, तो as a respect हम लोग उनको क्या बोल सकते हैं, staff, ठीक है, उसके बाद है number of slaves, जिसको गैंग या कौफल बोलते हैं, गैंग मतलब कोई दल या टोली, ठीक ना, उसके बाद है a number of mules, जिसको बरेन बोलते हैं, इसका भी मंतर कोई बंजर या अनुप जाओ जगती ना, इसका मतलब होता है, उसके बाद है number of troops, जिसको हम लोग दल या group या gang इस टाइप से बोलते हैं, उसके बाद है a number of wolves, जिसको pack बोलते हैं, ठीक इसका मतलब बेरया खारी भी होता है, ठीक ना, तो ये कुछ बाद इंपोर्टेंट कोशन थे, कलेक्टिव नाउंस के, तो इसको अच्छे से पढ़िए, और इंपोर्टेंट कोशन हम लोग अपने जल्द अपने चैनल effort plus पे और लाएंगे, और ये नहीं कि एक बार रही है, एकदम लिखिए, उसको तिन चार वर पढ़िए और प्रैक्टिस कीजिए, और बी-सी-सी-एली की तयारी करने के लिए, हमारे effort plus पे बहुत अच्छे से तयारी हो रही है, पी-वाई-क्यू, एम-सी-क्यू, स्रीज, सब कुछ, तो आप लोग कोर्स को लेने के लि 7079-571198 पे, जिससे हमारे कोर्स के बारे में आप को डिटेल में पता चलेगा, और आपकी अच्छे से तयारी हो सकेगी, थैंक्यू, गुड लग,